तो हेलो गाइस वेल्कम बैक टू रॉब लॉक और उमीद करते हैं कि आप बहुत अच्छे होंगे और हमारे सहर में हलकी हलकी लखनुव में बारिस हो चुकी है और तुछी बारिस का मौसम है सावन का मौसम है तो आपके यहां भी कुछ ना कुछ बारिस होई चुकी होई और यहां पर आप देख सकते हैं कितना प्यार मौसम है और हम निकले थे खोड़ा सा कुछ काम से तो मैंने सोत्या कि आपको दिखाओंँ राल में मौजुद हूँ न्यौन मारीन ड्राइब यह है गोंतिनगर का marine drive जो की main राइव है तो देख सकते हैं मौशम कितना प्यारा है और बहुत हल्की हल्की हवा चल लुए है कि और यह सामने देख है ग्रीनवे जो कि काफी सांत है और green way इसलिए बोल रहे हैं कि इसके दोनों तरफ आपको greenery मिलेगी एकदम हरियाली नेचर के साथ और बारिस होने के बाद बड़ा ही प्यारा सा मौसम हो गया है तो इस green way पे आप अपनी मासुका के बाहों में बाहें डाल के टहल सकते हैं तो आप इस बिद्या घास को तो जानते हैं जाना सुन्दर लग रहा है जान कितना सुन्दर लग रहा है काफी अच्छा स्मूज सा लग रहा है हल्की हल्की पानी जो है इस पर बारिश की बूने जो है लगी भी है काफी अच्छा लग रहा है यार कसम से अतलब नेचर के साथ ना हमेशा जो है जुड़के रहो बहुत ही सुन्दर लगेगा और ये अमेशा पार्क का उधर से नजारा काफी जो है द्रिस अद्भुत आ रहा है और बारिश का मौसम अभी बन रहा है और बारिश बहुत सांदार होने वाली है और ये वो रास्ता है ब्रेदर मरीन ड्राइव ये सामने है और इधर से आप रिवर फ्रेंड भी जा सकते है इधर से फ्री में जा सकते है टिकट जो है आपको नहीं लेना हो तो आप जश्ट आईए इस वाल को बांडरी वाल को फांद के और यहां से इंटर हो जाईए विल्कुल ये गेट बना हुआ है तब ही हम लोग उधर नहीं जा रहे है क्योंकि तो काफी सुहाना मौसम देखके क्योंकि जश्ट बारिस हो चुकी थी तो उसको होने के बाद मैं खुद को रोग नहीं पाया है यहां से मैंने कहा आपको दिखाया जाए बिल्कुल प्यारा सद्रिस्थ बिल्कुल बारिस होने के बाद वाला मौसम ना देखके अभी जश्ट बारिस होई है पानी हलका हलका लगा हुआ है ओ भाई रिवर फ्रेंट कसम से यार बहुत ही जवरदस लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा भाई वाव वाटर व्यूटी असली व्यूटी तो यह है भाई नेचुरल व्यूटी है यह हो सामने आपको दिख रहा होगा कितना अच्छा लगारा है बहुत ही सुन्दर भाई तो बारिस जो है आने वाली यह घने और काले बादल बन रहे हैं और बिल्कुल सांत महौल है यह है गोमती रिवर फ्रेंड का नजारा और अपनी नदी भी उपान पे है बहुत ज्यादा बारिस होगी बिल्कुल भर चुका है एकदम लबा लब और वह अपोजी साइट का है बहुत इसंदर लग रहा है यार इस जगह को तो आप जानते ही होंगे लेकिन ये मौसम बारिस का है काफी बादल लग गये हैं काले काले बादल लेकिन साम भी हो रही है तो काफी जरे से जबर दस्ता रहा है बारिस के तुरंद बात का नजारा है काफी सुन्दर लग रहे हैं यहां पर काफी पीस्फुल लोग जो है वाक करते हैं विदाउद वाइलेंस तो बहुत जबर्दाश भी से राइस है तरीन सा हंड़ा ठंड़ा मौसम हो गया कूल कूल एक्दम और यहां से आप देखने में तो साथ हांटियों का नजारा दिखे देखने में काफी अद्बुत लगते हैं तो रदर यहां पर कुछ सुटिंग जारी है तो मस्ती कर रहे हैं लोग प्रीविटिंग सूट है क्या यार तो हमारे भाई साब ने हेलमेट को बांद दिया दिंजीरों से तो इनका हाथ गंदा हो गया थोड़ा यहां पानी मिल आ है तो यह हो गए हम लोगेट से इंटर अगर आपका भी किसी का हाथ गंदा हो जाए और पानी ना हो साथ में तो इस फाउंटेन के पानी का यूद कर सकते हैं जैसे कि मेरे अधीज फ्रेंड मित्र भाई ने किया है मैं तो लगनों का मैंने देखा भी मरीन ड्राइब आ गया है बारीज में काफी सांदार लग रहा है यह हम बिटकर पार्क पीड़ों के बीच बहुत ही जबदस लग रहा है और ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं अभी घर पे ना गया तो मैं फज आओंगा इस बारीज में भैंकर वाली बारीज में तो नया बिजनेस स्टार्ट हो चुका है फूल यहां पे बेचेंगे तो बारीज चुन होगी बारीज चुन होगी और लाइटे जलनी सुन हो गई है अब तक मैं सोच रहा था कि सिगनल है लेकिन यहां के चोटा से एक्सिगेंट हो गया है उस तरब इस पूटी यह स्पूटी से यह गिर गई है इस बारीज के बार कर देखो जो नजारा है यह है गोंची नगर बिल्कुल प्यारे प्यारे मौसम और सामने दिख रहा है अपना यूपी दर्शन पार्क जिसमें हम लोग कभी ने गया कि इसका टिकेट सौर रुपए पार है अकुन कभी हिमत भी नहीं परिकाइस यह रहा इस बारीज बहुत केज हो गये हम लोग कहीं से शक हो गया है अब बहुत जबरदस पान गिरा यार मुस्के से 20-50 मेल भी नहीं है अग्यार जालव बाइव नहीं है अपर तुबाइक वाला कुरी नहारा है इस ना लाई रहा है अगए अग्यार विल्कुल पानी पच्छी रते वे यह आधरा का नम्मर है जाईस वाव यह काला गोडा शी यह टाका को अग्यार अग्यार ने काथि प्रिम्यम गाड़ी इस अग्यार वाई देच वरूआ अग्यार विए को जो जो आग्यार में डीटी आए अग्यार अग्यार वह यह तो यहां पर क्या हो रहा है वार्फेंट को सिद्री प्लश्क की जो है लगों को डिलना कुड़ता है यह बाद के दो गारी निकालने से कि पीकि मेलडी है है कि आपको एवाद कर दो दो तक चाहरी निखना वाद अब दो निखना है